आज मैं लेकर आई हूँ बच्चे बड़े सभी की फेवरेट chocolate cookies recipe, बिना अवन, बिना अंडा, बिना कुकर, बिना मैदा के, सिंपल घर की कढ़ाई में बनाएँगे, वो भी 15 मिनट में। बाज़ार से भी अच्छी, क्रिस्पी, टेस्टी, बिना मिलावट के होममेड गेहूँ के आटे की चॉकलेट कुकीज़ घर पर बनाएँगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। Hello everyone, welcome to my channel yummy bake. कैसे हैं आप सब? आप सबको हेल्दी और आसान खाना सिखाना मेरा पैशन है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। Bakery style super tasty chocolate cookies बनाने के लिए हम लेंगे बाउल। बाउल में हम Butter डालेंगे, तीन टेबल स्पून Butter लेंगे। Butter को रूम टेम्परेचर पर रखना है। जब आप इसे यूज़ करेंगे तो एक घंटे पहले फ्रीज से निकाल कर रख दें। कुकीज़ बनाने में मेज़रमेंट बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप सारा मेज़रमेंट ध्यान में रखें। अब हम लेंगे दो टेबल स्पून घी। घी को पिघालना नहीं है, जैसा रूम टेम्परेचर पर है वैसा ही यूज़ करेंगे। याद रखिएगा, हमने यहाँ पर तीन टेबल स्पून Butter और दो टेबल स्पून घी लिया है। अब हम इन दोनों को बीट कर लेंगे। हैंड मिक्सर से एक से डेढ़ मिनट के लिए इसे अच्छे से फेंटेंगे। आप देख रहे हैं मैं किस तरीके से फेंट रही हूँ। हमें भी इसे आराम से फेंटना है ताकि इसका टेक्सचर क्रीमी आ जाए। अगर आपके पास हैंड मिक्सर नहीं है तो आप मिक्सर का यूज़ कर सकते हैं, पर मिक्सर से आपको बहुत देर तक फेंटना पड़ेगा। इसे हमें जब तक फेंटना है जब तक इसका टेक्सचर क्रीमी ना आ जाए। यहाँ पर इसे मैं एक बार और फेंट रही हूँ। यहाँ पर मैंने घी और Butter को अच्छे से फेंट लिया है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना स्मूथ आया है। अब हम इसमें पिसी हुई चीनी डालेंगे। आधा कप पिसी हुई चीनी डालेंगे। चीनी को मिक्सर में पीस कर पाउडर बना लीजिए। अब हम इन सबको मिलाएंगे और इसके बाद फिर से हैंड मिक्सर का यूज़ करेंगे इसे फेंटने के लिए। एक बार फिर से इसे फेंटेंगे, इससे चीनी अच्छे से मिल जाएगी। आधे मिनट के लिए ही फेंटेंगे, इससे चीनी अच्छे से मिल जाएगी। यहाँ पर हमने घी, Butter और चीनी को अच्छे से मिला लिया है। अब हैंड मिक्सर का कोई यूज़ नहीं है। अब इन सबको एक जगह इकट्ठा कर देंगे और हम डालेंगे आटा। यहाँ हम ले रहे हैं तीन चौथाई कप आटा। याद रखिएगा, आधा कप चीनी ली है तो तीन चौथाई कप आटा लेंगे। यहाँ पर मैं गेहूं का आटा यूज़ कर रही हूँ। अब हम डालेंगे एक टेबल स्पून Cocoa Powder, एक चौथाई टी स्पून Baking Powder और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम डालेंगे एक टेबल स्पून दूध। दूध रूम टेम्परेचर वाला ही यूज़ करेंगे। दूध की जो कुकीज़ होती है वो बहुत क्रिस्पी बनती है। अब सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका डो तैयार करेंगे। हाथ से इसको अच्छे से मिला रही हूँ, जैसे आटा गूंथते हैं वैसे हमें इसे अच्छे से मिक्स करके डो बनाएंगे।
अब इसको पाँच मिनट के लिए साइड में रखेंगे, जब तक हम केक टिन को ग्रीस करेंगे और कढ़ाई को गर्म करेंगे। मैंने केक टिन लिया है, इसको अच्छे से घी से ग्रीस करेंगे। अब हम गैस पर रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में हम नमक का इस्तेमाल नहीं करेंगे, खाली कढ़ाई रखेंगे। इसके अंदर ऐसे स्टैंड रखेंगे। स्टैंड के ऊपर हमें केक टिन को रखना है। अब कढ़ाई को ढक देंगे और मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए प्री हीट करेंगे। अब हम डो की कुकीज़ बनाएँगे। कुकीज़ बनाने के लिए छोटी-छोटी लोई लेंगे। इसके बाद ऐसे रोल करके हथेली से चारों किनारों से प्रेस करेंगे। अगर आपके पास कुकीज़ कटर है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, आपको भी ऐसे ही करना है। कुकीज़ को गोल शेप देने के लिए ढक्कन का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको दोनों तरीके से दिखा रही हूँ। मैंने हाथ से भी बनाई है और ढक्कन से भी। आप देख सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे आप यूज़ कर सकते हैं और कुकीज़ बना सकते हैं। अब हमारी सारी कुकीज़ रेडी है। मैंने हाथ से भी बनाई है और, और ढक्कन से शेप देकर भी बनाई है। अब हम इसके ऊपर Choco Chips लगाएंगे। इससे कुकीज़ दिखने में बहुत अच्छी लगेगी। बच्चों को Choco Chips बहुत अच्छे लगते हैं। Choco Chips लगने पर कुकीज़ खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। कढ़ाई प्री हीट हो गई है। अब हम केक टिन को रखेंगे। ध्यान से रखेंगे, कढ़ाई बहुत गर्म है। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट तक पकाएंगे। 15 मिनट हो गए हैं, कुकीज़ बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं। अब हम 10 मिनट के लिए इसे ठंडा होने देंगे, तभी निकालेंगे। आप देख सकते हैं कुकीज़ परफेक्ट बेक हुई है। इसमें से एक कुकीज़ मैं तोड़कर दिखाती हूँ कि कैसी बनी है। ये देखिए, परफेक्ट क्रंच है। लग रही है ना बाजार जैसी कुकीज़, वो भी गेहूं के आटे से। लीजिए, पूरी तरीके से तैयार है हमारी बाजार से भी अच्छी क्रिस्पी टेस्टी बिना मिलावट के गेहूं के आटे की कुकीज़। जल्दी से किचन में जाइए और कुकीज़ बनाइए और अपने बच्चों के साथ एंजॉय करिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिए। Thank you so much. जल्दी मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Bye bye.